नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एग्जाम फीवर यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, हिमाचल प्रदेश JBT और टीईटी TGT के जो अध्यापक पात्रता परीक्षा है टीईटी का आयोजन नवंबर और दिसंबर 2020 में किया जाएगा। उसके लिए जो नोटिफिकेशन है वो आउट हो चुका है। हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड धर्मशाला ने नोटिफिकेशन आउट कर दिया है। तो आपको ये अधिसूचना मैं बताई देता हूँ जो कि 16 अक्टूबर 2020 को साइन हुई है। इसमें लिखा हुआ है साफ साफ कि अधिसूचित किया जाता है कि हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड द्वारा आठ विषयों JBT और TGT में arts, medical, non medical, language teacher, Shastri, Punjabi और उर्दू, इन सभी जो आठ जो लैंग्वेज हैं इनकी अध्यापक पात्रता परीक्षा यानी कि टीईटी का आयोजन नवंबर और दिसंबर 2020 में जो तिथि यानी कि डेट नीचे दी हुई है, जिन्हें मैं आपको भी पढ़ के सुनाऊंगा, उनको आयोजित किया जाएगा। तो आप लोग दोस्तों इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है H P B O S E dot O R G, तो यहाँ पर पूरी की पूरी जो प्रोस्पेक्टस से लेकर के सभी की सभी जो जानकारी है वो उपलब्ध है। तो जो इच्छुक अभ्यर्थी हैं वो इसी वेबसाइट पर जा कर के ऑनलाइन एप्लीकेबल अप्लाई भी कर सकते हैं। तो ऑनलाइन जो एप्लीकेशन है वो 19 अक्टूबर 2020 से शुरू हो चुका है और लास्ट डेट है ऑनलाइन एप्लीकेशन का 5 नवंबर 2020 ग्यारह बज के उनसठ मिनट पर रात तक। और जो लास्ट डेट है पेमेंट करने का वो भी 5 नवंबर को ही है रात तक। और उसके बाद अगर आप ऑनलाइन करेंगे एप्लीकेशन तो आपको लेट फीस तीन सौ रुपया देना पड़ेगा, वो है 6 नवंबर से लेकर के 10 नवंबर तक रात तक। और फिर जो ऑनलाइन करेक्शन होता है, करेक्शन के लिए 11 नवंबर से 12 नवंबर तक दो दिन का टाइम दिया जाएगा, उसमें आप करेक्शन कर सकते हैं। और एडमिट कार्ड जो आपका मिलेगा वो एग्ज़ाम से चार दिन पहले आ जाएगा। तो दोस्तों आपको जो न्यूज़ है वो मिल चुकी है। अभी आप लोग जो लोग हिमाचल प्रदेश में टीईटी के देने के इच्छुक हैं वो लोग इसके लिए जो आठ विषय हैं टोटल इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ऑलरेडी आज तारीख भी निकल चुकी है, उन्नीस नवंबर उन्नीस अक्टूबर से ज़्यादा हो चुका है, तो आप लोग अब अप्लाई ओपन है, अप्लाई कर सकते हैं। अभी मैं आपको एग्जामिनेशन का नाम बता देता हूँ। एक तो JBT TET है जिसका एग्ज़ाम होगा उनतीस नवंबर 2020 को सुबह दस बजे से साढ़े बारह बजे। और उसके बाद शास्त्रीय टीईटी है वो भी उनतीस नवंबर को होगा दोपहर में दो बजे से साढ़े चार बजे। TGT है नॉन मेडिकल टीईटी, वो छः दिसंबर को एग्ज़ाम होगा दस बजे से साढ़े बारह बजे। उसके अलावा लैंग्वेज टीचर जो टीईटी है वो छः दिसंबर को एग्ज़ाम होगा। TGT आर्ट्स वालों का टीईटी है वो बारह दिसंबर को, और TGT मेडिकल वालों का है वो भी बारह दिसंबर को। और पंजाबी टीईटी और उर्दू टीईटी तेरह दिसंबर को होंगे दस बजे से और दो बजे से। तो इस तरीके से टोटल एग्ज़ाम जो है वो उनतीस नवंबर से लेकर के तेरह दिसंबर तक एग्ज़ाम होंगे। सभी एग्ज़ाम ढाई घंटे के ड्यूरेशन के हैं। अभी जो जनरल और जो सब कैटेगरी जो है इसकी जो कास्ट है उनको आठ सौ रुपया फीस देना होगा। S C, S T, O B C और जो फिजिकल हैंडीकैप्ड हैं उनको पाँच सौ रुपया फीस देना होगा अप्लाई करते टाइम पे। इसके अलावा इसमें जो एक सबसे महत्वपूर्ण बात है वो है जो लास्ट ईयर को जो स्टूडेंट्स थे जो पिछली बार जिन्होंने लोगों ने परीक्षा नहीं दे पाई थी कोरोना के चलते, तो इस बार उन परीक्षार्थियों से बोर्ड फीस नहीं लेगा। लेकिन अभी तक ये नहीं बताया गया है कि मतलब इसमें हालांकि उनके द्वारा उस समय आवेदन जमा करवाना सुनिश्चित होना चाहिए, यानी कि पहले जो उन्होंने आवेदन किया है वो कंफर्म होना चाहिए कि पहले उन्होंने आवेदन किया था। और बाकी का जो पूरी की पूरी जो नॉलेज है, पूरी जानकारी है, वो आप मेरे साथ बने रहिए, मैं आपको देता रहूँगा। और इसका जो सिलेबस है, इसका जो एग्ज़ाम पैटर्न है, वो भी मैं आपको उपलब्ध कराऊंगा। और अधिक से अधिक जानकारी के लिए आप सिर्फ इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर ही बिलीव कीजिए, H P boss dot O R G पर आप जा कर के देख सकते हैं, ब्राउज कर सकते हैं। दोस्तों, आपको मेरे द्वारा दी हुई जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। हिमाचल प्रदेश टेट से जुड़ी हुई कोई भी बात है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।